अर्ष नियूस की सारी खबरें आप तक सार ऑटो रिक्षा के ऑटो लिफ्टिंग में शामिल एक व्यक्ति के बारे में गुप्त सूचना मिली थी तुरंत इंस्पेक्टर योगेश वशिष्ट के नेत्रित्व में एक टीम जिसमें एसाई सिध्धार्थ, एसाई उपेंद्र, एसाई रणबीर, हेड कांस्टेबल पवित्र, हेड कांस्टेबल संदीप, हेड कांस्टेबल हैमन्त, हेड कांस्टेबल कृष्ण, हेड कांस्टेबल दीपक, कांस्टेबल मोनू, कांस्टेबल सौधान और कांस्टेबल मुकेश टेमन में थे जो एसीपी ओपरेशन की देखरेख में गठित किया गया था। टीम को उचित रूप से जानकारी दी गई और उन्हें जल्द से जल्द पकड़ने का निर्देश दिया गया। टीम ने गगन सिनेमा नंद नगरी के पास जाल बिछाया। मुखपिर के कहने पर श पूशिश की लेकिन पुलीस टीम ने उसका पीछा किया और उसे पकड़ लिया। आटो के मालिक और दस्तावेजों के बारे में पूछने पर वह कोई संतोश जनक जवाब नहीं दे सका। सत्यापन करने पर बरामद आटो चोरी का पाया गया। पूचताच करने पर उसने खुलासा किया कि उसने अफजल नामक व्यक्ती से आटो खरीदा था। उसकी निशानदेही पर छापे मारी की गई और अफजल पुत्र अब्दुल लतीफ निवासी त्रिलोक पुरी दिल्ली उम्र बयालीस वर्ष को भी गिरफतार किया और उसके कबजे से चोरी की गई आटो रिक्षा की दो छे दामों पर बेच दिया था। EFIR Sankhya 001309-1389 IPC थाना फर्ष बाजार और संख्या DL एक आजिल 9003 EFIR Sankhya 0016189-1389 IPC थाना कमला मार्केट के तहट चोरी की गई विस्तरित जांच में आरोपी अफजल पहले चोरी के नौ मामलों में शामिल पाया गया था। इसके अलावा अन्य मामलों में भी उनकी सनलिप्ता का पता लगाने के प्रयास जारी है। आरोपी व्यक्तियों का विवर्ण चार ब्रजेश पुत्र मोहन लाल निवासी लाडो सराय, महरौली, दिल्ली, उम्र पैतीस वर्ष। बरामद गी तीन चोरी की गई टी एसर आटो रिक्षा, दो छिड़ छाड की गई नंबर प्लेट। झाँ, प्लेश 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 जाया की वर्ष।